फिजिक्स और केमिस्ट्री में हमारे लेवल पर जो integration यूज आता है बच्चों, उसमें कुछ और प्रॉब्लम्स हम लोग देखते हैं। हमें integration दे रखा है बच्चों साइन टू एक्स और डी एक्स। बच्चों आप लोग जानते हैं कि साइन एक्स का integration होता है माइनस कॉस एक्स। हम लोगों ने देखा है बच्चों कि साइन का differentiation होता है कॉस, लेकिन साइन का integration क्या होता है बच्चों, माइनस कॉस। और यहाँ हमें देखना है बच्चों कि यहाँ पर ये केवल साइन एक्स नहीं है, यहाँ पर ये साइन टू एक्स है। और आप लोगों ने differentiation में देखा है बच्चों कि x में जिसका मल्टीप्लाई होता है उसी से हमें मल्टीप्लाई करना होता है। मैं आपको फिर से याद दिलाऊं बच्चों, जैसे अगर हमें differentiation of e to the power three x बोला जाए तो हम लोग लिखते थे बच्चों e to the power three x, और x में जिसका मल्टीप्लाई था उसका मल्टीप्लाई हम लोग करते थे। लेकिन जब हम लोग integration कर रहे हैं बच्चों तो x में जिससे मल्टीप्लाई है उससे हमें डिवाइड करना है। I repeat बच्चों, integration साइन का होता है माइनस कॉस, लेकिन यहाँ x में जिससे मल्टीप्लाई है उससे आपको डिवाइड करना है और प्लस साथ में आपको क्या लगाना है बच्चों, सी। देखिए जैसे मैं अगर बोलूं e to the power three x का integration, तो आप लोग जानते हैं बच्चों e की पावर x का integration e की पावर x होता है। भाई e की पावर x का integration e की पावर x, लेकिन x में जिससे मल्टीप्लाई है बच्चों उससे आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। Let me have another example बच्चों, हमें दे रखा है सपोज कीजिए sec square five x. अब sec square five x, भाई sec square x का integration क्या होता है, sec square x का integration होता है बच्चों टेन एक्स। भाई sec square x का integration क्या होता है, टेन एक्स, लेकिन x में किससे मल्टीप्लाई है, फाइव से, तो आपको उसी से क्या करना है बच्चों, डिवाइड करना है, प्लस साथ में क्या साहब, सी। और देखते हैं हमें जैसे दे रखा है साहब cos pi x d x, हमें इसका integration करना है। तो बच्चों कॉस का integration क्या होता है, कॉस का integration होता है साइन एक्स, लेकिन एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे हमें क्या करना है बच्चों, डिवाइड। साइन का integration, सॉरी कॉस का integration होता है बच्चों साइन, लेकिन एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे हमें क्या करना है बच्चों, डिवाइड। ना केवल ये बल्कि अगर मान लीजिए हमें अगर दे रखा है बच्चों कि seven plus four x to the power ten, suppose कीजिए, चलिए इस तरह से दे रखा है, तो अब आप क्या करेंगे बच्चों, x to the power n की फॉर्म बन गई है, तो x की पावर n का integration क्या होगा, x की पावर n का integration होगा x की power n plus one upon n plus one. भाई पावर में एक ऐड कर दीजिए, नई पावर से डिवाइड कर दीजिए, कर दिया आपने। लेकिन यहाँ पर ये केवल x की पावर n नहीं था बच्चों, x में फोर से मल्टीप्लाई भी था। सो x में जिससे मल्टीप्लाई है उसी से हमें यहाँ पर बच्चों डिवाइड भी करना होगा। देखिए x की पावर n का integration x की power n plus one upon n plus one और इनटू में क्या बच्चों फोर। क्यों? क्योंकि x में जिससे मल्टीप्लाई है उससे आपको डिवाइड भी करना है।
एक और देखते हैं, चलिए हमें दे रखा है सपोज कीजिए cosec square five minus two x, ये लीजिए साहब। अब आप लोग जानते हैं बच्चों कॉसेक स्क्वायर का integration क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर का integration होता है माइनस कॉट एक्स। बच्चों आप लोग जानते हैं कि कॉसेक स्क्वायर का integration क्या होता है, माइनस कॉट एक्स। भाई कॉसेक का integration माइनस कॉसेक स्क्वायर का माइनस कॉट एक्स होता है, लेकिन यहाँ एक्स में किससे मल्टीप्लाई है बच्चों, माइनस टू से। सो जिससे यहाँ पर मल्टीप्लाई है उससे हमें क्या करना है, डिवाइड। भाई डिफरेंशिएशन integration में बिल्कुल उल्टा है, डिफरेंशिएशन में एक्स में जिसका मल्टीप्लाई होता था उससे हमें मल्टीप्लाई करना होता था ड्यूरिंग डिफरेंशिएशन, वाइल इंटीग्रेटिंग हमें एक्स में जिसका मल्टीप्लाई बच्चों उससे हमें डिवाइड विभाजित करना होगा। और प्रॉब्लम देख लेते हैं। चलिए हमें अगर दे रखा है बच्चों integration one upon, one upon one plus alpha x d x. अब क्या होगा बच्चों, आप लोग एक बात जानते हैं कि x, हम जब वन अपॉन एक्स का integration करते हैं तो वन अपॉन एक्स का integration क्या होता है बच्चों, लॉग एक्स। तो ये लीजिए साहब वन का वन अपॉन एक्स का integration होता है लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा लॉग एक्स, लेकिन एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे आपको डिवाइड करना है बच्चों। एक्स में किससे मल्टीप्लाई है यहाँ पर, अल्फा से। एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे हमें यहाँ पर क्या करना होगा बच्चों, डिवाइड करना होगा। Let me have another example. हमें ये दे रखा है साहब, जैसे कि हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर एक मिनट के लिए sec four x plus five tan four x plus five. ये लीजिए साहब, आपको क्या दे रखा है बच्चों, sec four x plus five tan four x plus five. अब क्या होगा भाई, सेक एक्स टेन एक्स का integration क्या होता है, सेक एक्स टेन एक्स का integration होता है बच्चों sec x. Sec x tan x का integration होता है बच्चों सेक एक्स, तो ये लीजिए आपने लिख दिया सेक एक्स, लेकिन एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे डिवाइड अगर नहीं करेंगे तो भैया गलत हो जाएगा, आपने उससे डिवाइड कर दिया। भाई sec x into tan x का integration क्या होता है बच्चों, सेक एक्स, तो वही होगा कुछ इस प्रकार से। चलिए हमें यहाँ पर जैसे प्रॉब्लम दे रखी है बच्चों कि tan square, tan square x degree का integration कीजिए, ये लीजिए साहब। अब देखिए अव्वल तो यहाँ पर टेन स्क्वायर का आपके पास डायरेक्ट कोई फार्मूला नहीं है, तो आप इसको क्या लिखेंगे बच्चों, इसे आप लिखेंगे sec square x degree minus one. भाई टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है, टेन स्क्वायर थीटा होता है sec square theta minus one, sec square theta minus one. और अब ये आप ध्यान दीजिए तो ये जो है बच्चों ये डिग्री में, और हम जानते हैं कि हमारे पास जितने आइडेंटिटीज जितने फार्मूले हैं वो सब रेडियन में होते हैं, तो हमें इससे रेडियन में चेंज करना पड़ेगा। और रेडियन में चेंज करने के लिए आप लोग जानते हैं बच्चों आपको पाई बाय वन एटी का ट्रांसफॉर्मेशन करना पड़ता है, that you know. ये लीजिए कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। और अब सेक्स स्क्वायर का integration क्या होगा बच्चों, सेक्स स्क्वायर का integration होगा टेन एक्स बच्चों, सेक का integration होगा टेन एक्स और अपॉन में एक्स में जिससे मल्टीप्लाई था उससे डिवाइड करना मत भूलिएगा, और वन का integration क्या होगा बच्चों, एक्स। सो, और साथ में सी लगाना नहीं भूलने का है मेरे को, मैं फिर से बोल रहा हूं, मुझे टेन स्क्वायर एक्स डिग्री बोला, एक्स डिग्री तो मैं sec square x degree minus one लिख दूंगा, और फिर मैं एक्स डिग्री को pi x upon one eighty. भाई आपको जो भी फार्मूले देखे गए हैं आपके सामने जितने भी हैं बच्चों, वो सब काहे में हैं, वो सब रेडियन में होते हैं, और यहाँ डिग्री में था तो डिग्री में था इसलिए आपको उसको रेडियन में चेंज करना पड़ा, करना पड़ा। और आफ्टरवर्ड्स क्या बच्चों, आफ्टरवर्ड्स सेक्स स्क्वायर एक्स का integration हो जाएगा टेन एक्स और एक्स में जिससे मल्टीप्लाई से डिवाइड कर दीजिए। अब ये जो डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में है वो घूम फिर के न्यूमरेटर में चला जाएगा, तो वन एटी अपॉन पाई और ये हो जाएगा टेन और साथ में क्या साहब एक्स डिग्री। अरे पाई एक्स अपॉन वन एटी क्या होगा बच्चों, एक्स डिग्री हो जाएगा। आप चाहे वापस से लिख सकते हैं ना भाई, एक्स डिग्री को आपने लिखा pi x upon one eighty, तो आप पाई एक्स अपॉन वन एटी भी लिखते हो तो कोई गलत बात बच्चों नहीं होगी, अदरवाइज आप ऐसा भी लिखते हैं तो भी ठीक है। और माइनस एक्स प्लस सी, सो ये आपके पास में इसका उत्तर आ जाएगा। हम लोग और देख लेते हैं प्रॉब्लम। चलिए बहुत सिंपल सी बात है बच्चों की, एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे आपको डिवाइड करना है। यहाँ हमें जैसे दे रखा है फाइव माइनस सेवन एक्स की पावर फोर डी एक्स। चलिए आप लोग भी कीजिए। अब क्या होगा, इसे पहली बात तो आप फाइव माइनस सेवन एक्स की पावर माइनस फोर लिख दीजिए, लिख दिया। अगली स्टेप में क्या होगा बच्चों, इसका integration क्या होगा, आपको बड़ा सिंपल सा काम करना है कि पावर में एक ऐड करना है, नई पावर से आपको डिवाइड करना। माइनस फोर प्लस वन कितना होता है, माइनस थ्री होता है, और एक्स में जिसका मल्टीप्लाई है उससे आपको डिवाइड करना है, ये आप, अ, सभी लोग जानते हैं बच्चों। इसमें आपने, इसमें क्या करा बच्चों, जो पावर थी उसमें एक ऐड कर दिया, नई पावर से डिवाइड करा। लेकिन x में किसका मल्टीप्लाई था बच्चों, x में मल्टीप्लाई था माइनस सेवन का, so we needed to divide by it, और इस तरीके से ये हो जाएगा ट्वेंटी वन, ये फाइव, आ, ये जो है क्या, ये माइनस फाइव नहीं आएगा, ये माइनस फाइव मैंने गलत लिख दिया था भैया, इसके लिए क्षमा चाहूंगा। कई लोग इसमें कंफ्यूज भी हो गए होंगे कि ये सर क्या कर रहे हैं। तो ये लीजिए साहब, कुछ ऐसा हो जाएगा बच्चों। ये पावर माइनस थ्री है जो डिनोमिनेटर में आएगी तो प्लस थ्री हो जाएगी, डिनोमिनेटर से ऊपर ले जाओगे ना माइनस, नीचे लाओगे प्लस, इस तरह से कुछ पिक्चर बन जाएगी। चलिए एक और प्रॉब्लम मैं देता हूं बच्चों। यहाँ आपको sine square, sorry sine cube three x plus cos cube three x upon sine square three x into cos square three x कीजिए और वीडियो को पॉज करके जरा खुद की खोपड़ी लगाइए और करिए।
अब यहाँ क्या होगा बच्चों, देखिए फंडा आपको क्या यूज करना है। सबसे पहले आप एक काम क्यों ना करें कि आप ये जो है दोनों को स्प्लिट कर लीजिए। देखिए जब दोनों को आप स्प्लिट करेंगे तो स्प्लिट करने से क्या पिक्चर बनेगी बच्चों, डिनोमिनेटर में जो साइन स्क्वायर थ्री एक्स है वो एज it is रहा, cos square three x as it is रहा, और न्यूमरेटर में साइन क्यूब थ्री एक्स है वो भी एज it is रहा, और ये integration डी एक्स ये आया। और उसके बाद में यहाँ आप अगर देखें तो ये क्या होगा, sine square three x cos square three x, और न्यूमरेटर में क्या साहब, cos cube, cos cube three x d x, कुछ ऐसे पिक्चर बनेगी बच्चों। आपने स्प्लिट कर दिया sine cube upon sine square cos square, और इधर cos cube upon sine square cos square ये आएगा। अब आप क्या करेंगे बच्चों, आप कैंसिल करिए, कैंसिल करेंगे आपको क्या मिल रहेगा बच्चों, साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और न्यूमरेटर में बचेगा sine three x upon, upon क्या बच्चों, कॉस स्क्वायर थ्री एक्स, ये रहा, प्लस साथ में दूसरा वाला जो है वो क्या रहा बच्चों, कॉस, अ, क्यूब थ्री एक्स और अपॉन में क्या, अ, सा-, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ठीक है, चलिए साइन स्क्वायर थ्री एक्स ये रहेगा बच्चों। देखिए हो क्या रहा है, आपने अव्वल दर्जे पर दोनों को स्प्लिट कर दिया, you have splitted both of them, आपने दोनों को स्प्लिट कर दिया बच्चों, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और उसके बाद में, उसके बाद में आपने क्या करा, साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ऊपर एक साइन बचेगा, नीचे इधर कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, एक कॉस बचेगा। और अब ओ my God, ये क्यूब नहीं आएगा, ये आप लोगों ने देख लिया होगा, समझ लिया होगा। कुछ लोग शायद मेरे लिखने से कंफ्यूज हो गए होंगे कि हमने कुछ गलती करी है। एनीवेज, अब साइन अपॉन कॉस जो होगा बच्चों वो होगा टेन, आप लोग जानते हैं साइन अपॉन कॉस होगा बच्चों टेन, और वन अपॉन कॉस होगा बच्चों सेक। साइन अपॉन कॉस क्या होगा बच्चों टेन, और वन अपॉन कॉस होगा सेक। और यहां पर अगर आप देखें तो कॉस अपॉन साइन होगा कॉट, कॉट होगा, और ये होगा साइन, ये लीजिए, और dx। और टेन एक्स सेक एक्स का integration क्या होगा बच्चों, टेन एक्स सेक एक्स का integration होगा सेक एक्स, भाई टेन एक्स सेक एक्स का integration होगा सेक एक्स, और अपॉन में क्या थ्री, अरे जिससे मल्टीप्लाई करा है उससे ही क्या करने का है मेरे को डिवाइड। और यहाँ पर एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये भी मैं गलत कर रहा हूँ, बार बार गलती कर रहा हूँ भैया मैं, है ना, आपको लग रहा होगा कि अब सर का ध्यान जो है साहब भटक रहा है, पर ये लीजिए साहब, आपने साइन अपॉन कॉस लिखा वो हो गया टेन, वन अपॉन कॉस हो गया सेक, ऐसे ही कॉस अपॉन साइन हो गया कॉट, और वन अपॉन साइन हो गया कॉसेक। और इधर इसका integration क्या होगा बच्चों, सेक एक्स टेन एक्स का integration क्या होता है सेक एक्स, लेकिन एक्स में जिससे मल्टीप्लाई उससे डिवाइड करना, और इसे cosec x into cot x का होता है बच्चों कॉसेक एक्स, ना केवल कॉसेक एक्स बल्कि माइनस कॉसेक एक्स, और एक्स में जिससे मल्टीप्लाई है उससे हमें क्या करना है बच्चों, डिवाइड, उससे हमें डिवाइड करना, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और इस तरह से आपके सामने ये पिक्चर आ जाएगी। कुल मिलाकर जो हमारे सामने जो समरी है वो ये है कि जब भी हम कभी integration करेंगे तो x में जिससे मल्टीप्लाई किया है उसी से हमें बच्चों डिवाइड करना है।